polytechnic entrance exam में सिर्फ चंद दिन बचे हैं। अगर मैं ये कहूँ कि एक सप्ताह बचा है तो ये भी सही होगा, क्योंकि जानते हो इंटरनेट पर अफवाहें चल रही हैं कि एग्ज़ाम आगे जाएगा और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का डेट रोक करके रखा गया है। इस वजह से लगता है कि एग्ज़ाम डेट आगे भागेगा। लेकिन भाई साहब ज़रा यह सोचो, अगर आगे भागता रहा भागता रहा तो आपके पहले सेमेस्टर का सत्यानाश नहीं हो जाएगा? आपकी जो पहले सेमेस्टर की पढ़ाई है वो तो कोरोना काल की तरह से चट हो जाएगी। बताइए, आप दो साल पहले सोचिए, कोरोना काल जब था, तीन साल पहले, दो साल पहले, तो आपकी एक साल, डेढ़ साल, दो साल की पढ़ाई चट हुई। अगर इसी तरीके से polytechnic entrance exam पास करने के बाद, एडमिशन लेने के बाद एक सेमेस्टर चट हो जाए और एक साथ पहला सेमेस्टर दूसरा सेमेस्टर का दोनों पढ़ो, अब जब दूसरे सेमेस्टर में डायरेक्ट जाओगे तो पहले का भी लोड है, दूसरे का भी लोड है, एक साथ डबल लोड लेके चलोगे तो पहली बार तुम घर छोड़ के बाहर खिचड़ी बना के, तहड़ी बना के, दाल चावल बना के, मैगी भात बना बना के खाओगे तो स्वास्थ्य का सत्यानाश, एनर्जी का सत्यानाश, नई जगह पे मन लगेगा नहीं, मम्मी पापा की याद आएगी। अगर बहुत नालायक बच्चे हो तो मम्मी पापा के अलावा किसी और की याद आएगी। ठीक है, तो भैया कैसे चलेगा काम? डबल सेमेस्टर का प्रेशर एंड बाहर रहने की सज़ा, खाना खाने की दुर्व्यवस्था, सारी चीज़ें मिला जुला के कैसे तुम झेलोगे? बुलाओ, नहीं झेल पाओगे। नतीजा होगा कि पहले ही सेमेस्टर पर बैक गियर, बैक गियर। घर वालों से बताओगे कि मैं बहुत अच्छे से पढ़ रहा हूँ, मेरे बहुत अच्छे सीनियर मिले हैं, मुझे बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं और यहाँ माहौल सब कुछ अच्छा है। मतलब इतना अच्छा बताओगे अपने मम्मी पापा को कि वो फूले नहीं समाएंगे, और भले तीन तीन सेमेस्टर एक के साथ पढ़ोगे। तो भाई साहब ज़रा ये सारी बातें सोचिए, ये सारी बातें जो आपके साथ होने वाली है ना, खाने पीने की बात तो छोड़िए, परेशानी छोड़िए, लेकिन सेमेस्टर आपका पछड़ जाएगा, पिछड़ जाएगा। इसके बारे में polytechnic entrance exam कराने वाली संस्था को भी सोचना होगा कि नहीं होगा। अगर मान लो तारीखें बढ़ भी जाती, एक हफ्ता बढ़ जाने से आप क्या उखाड़ लेंगे? क्या आप बहुत बढ़िया टॉपर बन जाएंगे? नहीं, आपको अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखना है, आपको अपने किताब पर फोकस रखना है, अपने स्टडी पर, चैप्टर पर, कॉन्सेप्ट पर फोकस रखना है जो आपके टीचर ने आपको पढ़ा दिया है। मैं आपका टीचर हूँ तो मेरा पढ़ाया हुआ, या आप, आप किसी और से पढ़ते हो तो उनका पढ़ाया हुआ रिवाइज करते रहो। उसके अलावा उनके टीचर द्वारा पढ़ाए गए मटेरियल के अलावा आप अपने भी विवेक का इस्तेमाल करके अलग-अलग और भी चीज़ें पढ़िए। एंट्रेंस एग्ज़ाम का सिर्फ सिलेबस तय है, प्रश्न नहीं तय है कि कौन सा प्रश्न आएगा।
विद्युत धारा का मान लीजिए प्रश्न आना है तो ये ज़रूरी नहीं कि विद्युत धारा का प्रश्न जो टेंथ की बुक में हो सिर्फ उसी बुक से आएगा, या जो अरिहंत की बुक में है उसी बुक से आएगा, या जो सीबीएसई की बुक में है उससे आएगा। आ किसी भी मतलब बुक से विद्युत धारा का प्रश्न बन के आ जाएगा और आपसे पूछ ले जाएगा। ऐसे ही सभी चैप्टर सभी विषय के लिए होए, तीनों विषय में चैप्टर डिसाइडेड है कि इस चैप्टर से प्रश्न आएंगे, बट ये कभी नहीं डिसाइड होता है कि फला बुक वाले प्रश्न आएंगे। कुछ लोग कहते हैं गुरुजी अरिहंत की किताब से हंड्रेड परसेंट मैच करता है, यही तो पढ़ना चाहिए। ना ना ना, आप बेवकूफ़ हो, ये बात समझने में सिर्फ बेवकूफ़ हो। जब पेपर में क्वेश्चन आ जाता है तो पेपर का आया हुआ क्वेश्चन वो अपनी किताब में लिखवा लेते हैं और कॉर्नर में लिख देते हैं कि 2019 में 2021 में, ठीक है। पेपर में आने के बाद उनकी किताब में जाता है। ऐसा कभी नहीं हुआ कि किताब में आने के बाद पेपर में आया हो, ठीक है। पेपर में आने के बाद पेपर देख के किताब में लिख के टाइप करके बेचते हैं और आपको झंडा दिखाते, देख मेरे यहाँ से फंस रहा फंस रहा। कोई ऐसा सिंगल क्वेश्चन नहीं है जो दो बार तीन बार चार बार पांच बार लगातार बार आया हो, नहीं आया है। हमेशा न्यू वर्जन बन के आता है, हमेशा बदल के आता है, बट थोड़ा सा बदलाव होता है, क्वेश्चन वही रहता है। तो कुल मिला जुला करके आपको अपना सिलेबस तैयारी करना, अपना चैप्टर तैयार करना, अपने फोकस करना अपने स्टडी पर और पढ़ते रहिए। और मैं आपको एक ज्ञान देना चाहता हूँ, फ्री का ज्ञान। अगर आप फ्री में ढाई हज़ार फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का क्वेश्चन फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो, बीस साल का ओरिजिनल पेपर हल सहित फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो, तो गूगल में सर्च करना पीडीएफ स्पेस देना और मंडी लिखना। पीडीएफ लिख लोगे, फिर M A N D I Mandi, PDF Mandi लिख के सर्च करो, पहली वेबसाइट जो ऊपर आ गई उस पर पॉलिटेक्निक बटन पर टच करना, तुम्हारे सामने बीस साल का ओरिजिनल पेपर विद solution मिलेगा। उसके अलावा वन लाइनर फिजिक्स का केमिस्ट्री का भी क्वेश्चन आपको मिलेगा। उसके अलावा पूरे उत्तर प्रदेश में किस ज़िले में कितने पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं ये भी जानने को मिलेगा, और कितने प्राइवेट हैं कितने सरकारी हैं ये भी जानने को मिलेगा, और किस स्कूल में कौन सी ब्रांचेज है, किसमें सिविल है, किसमें इलेक्ट्रिकल है, किसमें मैकेनिकल है, किसमें क्या है, किसमें क्या नहीं है। Everything you will know on that website P D F Mandi dot com. तो P D F Mandi dot com आपके लिए बहुत बेस्ट साइट है। जाओ, जा कर के वो चीज़ें वो चीज़ें वहाँ पर पाओगे जो तुम्हारे अंदर प्रश्न बन बन करके आती रहती हैं। तो आज के वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी तैयारी बिल्कुल नहीं हो पाई है तो मुझे इस नंबर पे कॉल कीजिए, मुझे 16 या 17 घंटे का समय दीजिएगा, मैं आपको 16-17 घंटे की वीडियो दूंगा। इन वीडियो को आप तीन राउंड अगर दोहरा के देख कर जाते हैं एग्जाम देने तो पूरी गारंटी है कि 400 नंबर के पेपर में से 200 नंबर आपके आएंगे आएंगे आएंगे, इस बात में कोई शक नहीं है। अगर आप तीन राउंड मेरी वीडियोस का रिवाइज करके जाओगे तो 200 नंबर पाओगे, 200 नंबर, ये सबसे ज़्यादा सत्य बात है।
और मैं हर साल ये कोर्स बच्चों को देता हूँ और हर साल रिजल्ट आते हैं, इस वजह से बोल रहा हूँ। ये फर्स्ट टाइम नहीं है, ये मेरे लिए तुक्का और संजोग की बात नहीं है। मैंने इसको हर साल दिया और हर साल रिजल्ट मिला, हर साल बच्चों को तरक्की मिला है और बच्चे पास हुए, इस वजह से मैं ये बात बोल रहा हूँ। आपको भी अगर तैयारी लगता है कि आपकी तैयारी लचर पचर है, अच्छी नहीं है, तो आप फ़ोन करिए, सत्रह अट्ठारह घंटे का समय दीजिए मेरी वीडियो को, डेली का तीन घंटा, चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा समय दे करके आप ख़त्म करो ना, दोहराओ, उसके बाद देखो क्या रिजल्ट आता है, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.